नमस्कार दोस्तों, आप सबको इंतज़ार है darbhanga airport के जल्द से जल्द शुरू होने का और सब लोग दिसंबर तक का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन एक इंतज़ार ये भी है कि आखिर एयरपोर्ट के अंदर कितना काम हुआ है और कितना बाकी है, ये आ, कोई बता नहीं रहा है और ये चीज़ अब तक कंक्रीट सामने नहीं आई है और इसी को लोग जानना चाहते हैं। खुद यहाँ के सांसद गोपाल जी ठाकुर ने कहा था कि वो अक्टूबर के पहले सप्ताह में darbhanga airport जाकर निरीक्षण करेंगे और काम को देखेंगे। पटना में एयरपोर्ट अधिकारियों के साथ वो मिले थे और उसके बाद उन्होंने दिसंबर की तारीख भी दी थी और ये भी कहा था कि इसी अक्टूबर महीने के पहले सप्ताह में वो जाकर निरीक्षण करेंगे। लेकिन पहला सप्ताह गुजर चुका है दोस्तों और सांसद जी के इन दावों की कलई खुल गई है कि वो निरीक्षण करने नहीं गए। और क्यों नहीं गए, क्या है वजह, ये तो वही बताएंगे। लेकिन उन्होंने जो वादा किया था, उन्होंने जो कहा था, वो हम आपको दिखा देते हैं। उन्होंने कहा था कि अक्टूबर के प्रथम या दूसरे सप्ताह में वो अधिकारियों के साथ एयरपोर्ट का दौरा करेंगे और ये ऑन रिकॉर्ड थी बात और ये बाकायदा उस समय मीडिया में छपी भी खबर थी जब ये पटना गए थे और अधिकारियों के साथ ये समीक्षा कर रहे थे। उस समय गोपाल जी ठाकुर ने ये बात कही थी कि अक्टूबर के प्रथम या दूसरे सप्ताह में वो जाएंगे, लेकिन वो गए नहीं या बुलाए नहीं गए। ऐसे कई सवाल हैं, या तो इनको बुलाया नहीं गया या ये गए नहीं या फिर वो हवा बातें हवा हवाई थी, ऐसे ही बोल दी गई। ये ऐसे कई सवाल उठेंगे जिनका जवाब खुद गोपाल जी ठाकुर जी को देना होगा कि आखिर ऐसा ऐसा ऐसी क्या वजह हुई कि ये नहीं गए और या इनको बुलाया नहीं गया या इनको दिखाया नहीं गया, क्या परमिशन नहीं थी, क्या था, ये सारी चीज़ें उनको क्लियर करना चाहिए। और Darbhanga Rocks ये सवाल पूछता है, सांसद जी को सामने आना चाहिए और उनको सफाई देनी चाहिए कि आखिर क्या वजह थी कि उनको वो निरीक्षण नहीं कर पा रहे हैं। और निरीक्षण ज़रूरी है, एक जनप्रतिनिधि को देखना चाहिए, उनका ये अधिकार बनता है कि darbhanga airport जो है वो कितना बना है कितना नहीं बना है, वो खुद जाकर देखें और मीडिया को बताएं। अगर मीडिया को इजाज़त नहीं है तो उनको तो इजाज़त मिलनी चाहिए, दरभंग, दरभंगा के नुमाइंदे हैं वो, तो आखिर क्यों नहीं उनको इजाज़त दी जा रही है या वो क्यों नहीं जा पाए, ये बड़ा सवाल है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और खबरों के साथ, कुछ और विश्लेषण के साथ हाजिर होंगे। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Darbhanga Rocks। शुक्रिया, धन्यवाद।